नमस्कार दोस्तो रिव्यू सपोर्ट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज के इस प्रेगनेंसी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ प्रेगनेंसी के तवरान कई गर्वती मैलाओं का पेट कम निकलता है यानि उनका पेट जितना बाहर निकलना चाहिए उतना नहीं निकल पाता है कई गर्वती मैला इस बात को लेकर काफी ज़्यादा चिंतित रहती है इसे में ऐसा क्यों होता है इन्हीं के बारे में आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ वीडियो सुरू करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए रिभीव सपोर्ट जादा मुस्किल भरा समय होता है इस समय गर्वती मैलाओं के साथ कई सारी दिक्कते भी आती है लेकिन इन सारी दिक्कतों को ध्यान में रखते हुए और प्रेग्नेंसी के तोरान उनको सभी कामों में साबधानी रखने के जरौत पड़ती है इसे में उनका पेट छोटा क् सहले आपको में बता दू अगर आप प्रेग्नेंसी के एक से लेकर चार महीने तक के बीच में हैं तब आप इस विशाय में चिंता न करें क्योंकि प्रेग्नेंसी के पांचवे महीने के बाद से ही आपका पेट थोड़ा बहुत निकलना सुरू होता है एक से लेकर चार मही तक आपको ऐसा कुछ महसूस नहीं होता है और इसे में आप बिल्कुल भी चिंतित नहीं हो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे अब कुछ कारणों के बारे में जिसकी वज़ा से आपका पेट छोटा दिखाई देता है तो पहली कारण अगर आपकी पहली नहीं हो रहा है या किसी बीडिखार का डेवलप्मेंट में कमी आ रहा है तो इसकी व्ज़ा से भी आपका पेट बाहर नहीं निकलता है क्योंकि आपके गर्ब में पलड़ायक स्थिस्पिर होगा ही नहीं तो पेट कैसे बाहर निकलेगा तीसरी करन अगर आप गर्वति है और आपका हाइट ज्यादा है यह एकर आप लंबी है तो इस इस्थिती में भी आपका पेट बहुत कम निकलता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लंबी गर्वति महिलाओं में उनके पेट में काफी ज़्यादा जगह हो जाता है ज सिसू के development के लिए प्रयाप्त जगह मिल पाती है जिसकी वज़ा से आपका पेट बाहर की तरफ ज्यादा नहीं निकलता है चौथी और सबसे महत्पुर्ण कारण आपको मैं बता दू अगर आपके इम्मिनूटिक फ्यूलीड में पानी बहुत कम है तो इसकी वज़ा से भी आपका पेट बाहर नहीं निकलता है आपको मैं बता दू इम्मिनूटिक फ्यूलीड में जितना पानी रहेगा उतना पेट आपका निकलेगा क्योंकि Immunetic Fluid में ही आपके गर्व में पलडा सिसू होता है और उसी में पूरा दिकास आपके सिसू का उसी Immunetic Fluid में होता है तो अगर आपका Immunetic Fluid कमजोर है या उसमें पानी कम है तो इसकी वज़ा से भी आपका पेट बाहर नहीं निकलता है वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे पांचवी कारण पांचवी और सबसे महत्पूर्ण कारण है अगर आप गर्वधारन बहुत कम उम्र में करती है यानि एफ्रोक्स आप समझे तो आप 18 या 20 के उम्र में अगर गर्वधारन करती है तो इस स्थिती में आपको चांसेज रहते हैं कि आपका पेट उतना न निकले जितना नॉर्मल गर्वती महिलाओं को निकलता है अगर आपको ये सारी दिकते आएंगी तभी आपका पेट प्रेग्नेंसी के दवरान उतना नहीं निकलता है तो यही सब थी वीडियो की इंफर्मेशन अगर इंट बॉक्स में पूछ सकती है आप आज के इस वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें